भारत माता का जैकारा लगाएंगे सारे जनें पूरे दिल से मुठ्थी बंद करके हाथ उपर करके जोर से बोलेंगे भारत माता की इंकलोर इंकलोर वंद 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 अ हरयाना के कोने कोने से आए हुए मेरे भाईयों बहनों माताओं बुजर्गों बच्चों आप सब लोगों को अपने भाई, अपने बेटे का नमशकार सब को मेरा प्रणाम सबसे पहले तो मैं उन तीन सो से ज़्यादा शहीदों को नमन करता हूँ अभी हमने उनको यहाँ पे श्रद्धांजली दी लेकिन पूरे देश की तरफ से उन तीन सो लोगों की शहादत को नमन करता हूँ जिनोंने किसानों के लिए संघर्ष करते करते खुशी खुशी अपनी जान गवा दी अब हमारी जिम्मेदारी है पूरे देश की जिम्मेदारी है आपकी जिम्मेदारी है मेरी जिम्मेदारी है उनकी शहादत बेकार नहीं होनी चाहिए अब अन्त तक लड़ना है लड़ोगे अन्त तक लड़ना है उनकी शहादत बेकार नहीं होनी चाहिए अभी पता चला कल रोतक में इन्होंने किसानों पे लाठी चार्ज कर दिया ये बड़ी गलत बात है जिस देश के अंदर किसानों का सम्मान नहीं है वो देश कभी प्रगती नहीं कर सकता किसानों का साथ देना चाहिए सरकारों को कि किसानों के ओपर लाठी चार्ज करना चाहिए हम कड़ी निंदा करते हैं इसकी और आज पूरे हर्याना में बता रहे हैं किसानों ने चक्का जान कर रखा है हम किसानों के इस संघर्ष का समर्थन करते हैं मैं अभी जब आया मेरे को भी काफी टाइम लग गया कई जगे से मेरे को घूम के आना पड़ा लेकिन मेरे को कोई तकलीफ नहीं है अभी मेरे को बता चला है कई सारी बसे हैं कई सारे लोग जो आज यहां सभा में आना चाहते थे वो जगे जगे चक्का जान में फसे हुए हैं मैं उनसे मासी मांगना चाहता हूँ कि हमें अभी यह सभा शुरू करनी पड़ी नहीं तो कई लोग जो ग्यारा बज़े के आके बैठे हैं उनको भी वापस जाना था मैं तो आज आपी के लिए आया था आप कहते तो पूरा दिन भी रुक जाता उनके लिए लेकिन मेरे को पता चला कि कुछ लोग अब जाने लग गए तो मुझे लगा कि आपसे बातचीत करते हैं उन लोगों से मैं माफी चाहता हूँ जो लोग जाम में फसे हैं और अभी पहुँचने में समर्थ हैं दोस्तों जब से जब केंद्र सरकार ने तीनों काले कानून पास करें पूरे देश के किसान दुखी हो गए पूरे देश के लेकिन सारे किसान ये सोच रहते कि कौन आगे बढ़के संघर्ष करें कौन आगे बढ़के इसका बीड़ा उठाए तब पंजाब और हर्याना के किसानों ने आगे बढ़के पूरे देश के किसानों का नित्रत्व किया अभी थोड़े दिन पहले मैं पंजाब होके आया पंजाब में भी किसान महापंचायत करी पंजाब के किसानों का धन्यवाद करके आया आज मैं हर्याना में आया हूँ हर्याना के किसानों का धन्यवाद करने के लिए कि पंजाब और हर्याना के किसानों ने नित्रित्व करके इस पूरे किसानों के संगर्ष का नित्रित्व किया और देश के सारे किसानों की आवाज बुलंद किया कि आप लोगों ने इन तीनो कानून काले कानूनों के खिलाफ सारा देश आपके साथ है ये मीडिया वाले दिखाएं ना दिखाएं चिंता मत करना कोई कुछ भी कहें चिंता मत करना मैं तो आम आदमी से जुड़ा हुँ सारा देश आपके साथ है सारे देश के किसान आपके स किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए हो सकता है असाम का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए पर यह मत सोचना कि वो किसान आपके साथ नहीं है रोज सवेरे इस देश का हर किसान दिल्ली के बॉर्डर के उपर बैठे वे किसान के लिए प्रार्थना करता है दुआ करता है कि हमारे संगर्ष में हमारा ये संगर्ष सफा लोना चाहिए सारे देश का किसान अपने साथ है सारे देश का किसान अपके साथ है दो और जब से यह संगर शुरू हुआ है पहले दिन से पहले दिन से मजबूती के साथ हर कदम से कदम मिला के आम आदमी पार्टी, अर्विन केजरी वाल और मेरी दिल्ली सरकार किसानों का साथ दे रही है कदम से कदम मिला के हम लोगों ने साथ दिया है मेरे को याद है जब किसानों ने पंजाब और हर्याना के किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच करा था दिल्ली बॉर्डर की तरफ आ रहे थे तो हर्याना सरकार ने जगे जगे आसु गैस के गोले छोड़े जगे जगे बेरियर लगा दिये उनके उपर लाठी चार्ज करा लेकिन हमारे किसानों की हिम्मत देखो सरकारों के बुल्डोजर पार करते हुए आसुगेस के गोले पार करते हुए इनके लाठी चार्ज पार करते हुए हमारे किसान दिल्ली बॉडर के उपर पहुंच गए तब केंदर में बैठी बीजेपी सरकार ने एक शड़ेंत्र रचा केंदर सरकार ने शड़ेंत्र बनाया चलो इन किसानों को आने दो दिल्ली जब ये दिल्ली पहुँचेंगे तो केंदर सरकार ने दिल्ली के नो बड़े बड़े स्टेडियम नौ बड़े बड़े स्टेडियम उन्होंने सोचा इनको जेल बना देते हैं और जैसे ही इस किसान दिल्ली में पहुँचेंगे इन सारे किसानों को उठाके स्टेडियम में बंद कर देंगे फिर बैठे रहना वहीं स्टेडियम में बैठके करते रहना अपना संघर्ष ये केंद्र सरकार ने शड्यंत्र रचा पर भाई साथ अपनी किस्मत अच्छी थी कानून में लिखा था कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर दिल्ली के मुख्यमंत्री की है कानून में लिखा था कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर दिल्ली के मुख्यमंत्री की है तो केंद्र सरकार ने फाइल बेजी मेरे पास और बाई साब फोन पे फोन पे फोन आने लगे इतना प्रेशर डाला इन्होंने केंदर वालों ने इतना प्रेशर डाला कि ये जेल बना दो जेल बनाना बहुत जरूरी है law and order problem हो जाएगी दंकी भी दी उन्होंने मेर को तुम्हारी पावर खतम कर देंगे ये कर देंगे वो कर देंगे पर भाई सब मैं नहीं माना मैंने फाइल रिजेक्ट कर दी उनकी मैंने फाइल पे लिख दिया कि किसानों का आंदोवन सही है किसानों की मांगे जाए जाए किसानों की मांगे तुरंट मानी जाए और दिल्ली पुलिस का ये प्रस्ताव कि दिल्ली के स्टेडियम जेल बनाए जाए ये प्रस्ताव खारिज किया जाता है और मैंने फाइल उनकी वापस पेज़ दी बाई साथ इतना नाराज हुए ये इतना नाराज हुए मेरे से इतना गुस्ता हुए आग बबला होगा केंदर सरकार बीजेपी वाले फिर मैंने अपने सारे विधायकों को बोला अपने सारे सांसदों को कि बॉर्डर पे जाओ किसान बैठे हैं उनकी जाके सेवा करो आम आदमी की तरह आम आदमी की तरह जाना टोपी बेहन के मत जाना ज़ंदा लेके मत जाना केजरिवाल का नाम मत लेना आम आदमी पार्टी का नाम मत लेना अपने को राजनीती नी करनी बॉर्डर पे जाओ किसानों की सेवा करो हमने लंगर लगवाए दिल्ली सरकार की तरफ से पानी का इंतिजाम करा तोईलेट का इंतिजाम करा एक दिन कुछ किसान भाई आए मेरे पास बोले जी वहाँ पे सिगनल कमजोर है घर पे बात नहीं हो बाती गाओं में बात नहीं हो बाती हमने सरकार की तरफ से वाँ पर वाई-फाई का भी फ्री वाई-फाई का इंतजाम कर दिया वाँ पर बॉर्डर के उपर जो हम कर सकते थे हमारे हाथ में था सब कुछ करा जी और जिस दिन राकेश टिकेट भाई साथ के साथ वो हादसा हुआ जिस दिन राकेश टिकेट 28 तारीक थी मेरे ख्याल से 28 या 29 जन्वरी की शाम थी मैंने टीवी खोला मैंने देखा राकेश टिकेट भाई साथ उनकी आखों में आसु है वो टीवी पे रो रहे थे मेरे से रा नहीं गया पहले संजे सिंग जी को मैंने कहा संजे सिंग ने उनको फोन करा फिर मैंने राकेश टिकेट जी को फोन करा मेरी उनसे फोन पे सीधी बात हुई मैंने राकेश टिकेट जी को कहा मैंने कहा भाई साब आप दिल कमजोर करोगे तो फिर कुछ नहीं बचेगा आप अपना दिल ठाड़ा करो आप अपना दिल कंजोर मत करो हम सारे आपके साथ है सारा देश आपके साथ है बताओ आपको क्या चाहिए बोले जी योगी सरकार ने हमारी बिजली बंद कर दी योगी सरकार ने हमारा पानी बंद कर दिया योगी सरकार ने हमारे टॉयलेट बंद कर दिये मैंने का चिंता मत करो एक गंटा देो एक गंटे के अंदर आपके लिए मैं बिजवाता हूं दिल्ली से एक गंटे के अंदर हमने जनरेटर बिजवा दिये बिजली का इंतिजाम कर दिया टॉयलेट का इंतजाम कर दिया पानी का इंतजाम कर दिया सारा इंतजाम कर दिया और मझे बड़ी खुशी है कि आज भी किसान अंदोलन चार महीने के बाद जिंदा है अभी भी वो कुछ नहीं कर पाए इसी वज़े से वो इतने परिशान हो रहे हैं मिर से कि बहुत बड़ा खामिया जा भुगता है हमने किसान अंदोलन का समर्थन करने के लिए वो अब हमें सजा दे रहे हैं वो एक कानून लेके आये कानून पास कर दिया संसद ने कि दिनली के अंदर चुनी हुई सरकार चुने हुए मुख्यमंत्री की कोई पावर नहीं होगी सा इसलिए आजादी की लड़ाई लड़ी थी क्या आजादी की लड़ाई लड़ी थी कि देश आजाद होएगा जनता की ताकत होएगी जनता वोट डालेगी वोट डालके अपनी सरकार चुनेगी सरकार जनता के लिए काम करेगी अरे ये कैसा कानून कि जिस सरकार को जनता न नहीं और तुम्हारे लेटिनेंट गवर्नर की सारी पावर संसद के अंदर जब ये बिल पे चर्चा हो रही थी सुशील गुपता जी वहीं बैठे थे संसद में बीजेपी के एक-एक संसद ने खड़े होके बोला केजरी वाल ने किसानों का समर्थन किया था इसलिए केजरी वाल को सजा दे रहे हैं हम लोग सुन लेना आप यूट्यूब के उपर सोशल मीडिया पे सुन लेना इनके बीजेपी वालों के भाशन बीजेपी वाले संसद में खुले हम बोल रहे थे चैलेंज कर रहे थे कि दिल्ली के मुख्य मंत्री ने किसानों का समर्थन क्यों करा दिल्ली के मुख्य मंत्री ने किसान अंदोलन का समर्थन करा इसलिए केजरी वाल को ये सजा दी जा रही है मैं उनको कहना चाहता हूँ हमारे तीन सो किसान भाईयों ने शहादत दे दी अपनी जान दे दी इस किसान किसान अंदोलन के लिए अगर केजरिवाल की जान भी चली जाए आपकी किसी सजा से नहीं डरते हम लोग आज ये जो किसान अंदोलन है हर भारत वासी का फर्ज है हर देश भक्त का फर्ज है जो कहता है मैं भारत से प्यार करता हूं उसका फर्ज है कि किसान अंदोलन का साथ दे जो आदमी किसान अंदोलन के साथ है वो देश भक्त है और जो आदमी किसान अंदोलन के खिलाफ है वो गदार है वो देश का गदार है इस किसान अंदोलन को सफल बनाने के लिए केजरी वाल को जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी आज मैं इस मंच से आप लोगों को कहना चाहता हूँ मैं हर कुर्बानी देने के लिए तयार हूँ अभी परसो में सुशील गुप्ताजी से मेरी फोन पर बात हो रही थी इन्होंने बताया जी गाओं गाओं में जा रहे हैं इसकी तयारी आज इस महापंचायत की तयारी करने के लिए बोले जी गाओं गाओं के अंदर किसी पार्टी के नेता को नहीं घुसने दे रहे और जब आम आदमी पार्टी वाले जाते हैं तो लोग बुला बुला के अपने घर में उनको दूद पिलाते हैं जिन गाओं के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं का घुसना मना है जिन इलाकों के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं को दोड़ा दोड़ा के भगाया जा रहा है वहाँ पे आज आम आदमी पार्टी के कारेकरता को इज़त बक्षी जा रही है पूरे देश के अंदर आज सब लोग एक ही बात कह रहे है कि आम आदमी पार्टी किसानों की पार्टी है अगर किसानों का कोई भला सोचता है तो आम आदमी पार्टी सोचती है मेरे लिए ये सबसे खुशी की बात है मेरे लिए ये बड़े सम्मान की बात है इससे बड़ा मेरे को और मेडल नहीं चाहिए कि आज किसान मेरे को अपना छोटा भाई मानते हैं आज किसान मेरे को अपना बेटा मानते हैं आज किसान मेरे अंदर अपना हितैशी देखते हैं मेरे लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती दोस्तों इसकी जो सजा देना चाहती है के अंदर सरकार मेरे को सजा दे जनता की सेवा करने के लिए हम लोग राजनीती में आए हैं देश की सेवा करने के लिए छे साल हो गई दिल्ली में सरकार चलाते हुए छे साल में आप लोग भी जानते हो कि खूब काम की हैं दिल्ली के अंदर स्कूल बनवाए हैं, अस्पताल बनवाए हैं दिल्ली में बिजली मुफ्त हो रही है पानी मुफ्त हो रहा है महिलाओं की बसों का में किराया नहीं लगता अगर महिला बस में सफर करें उसका किराया नहीं लगता खूब सडके बन रही हैं खूब विकास हो रहा है दिल्ली के अंदर आप तो जाते रहते हो दिल्ली आपको पता होगा और कितने सारे राज्यों में भी उनकी जरकार इतनी सारी शक्तियां होने के बावजूद केजरिवाल ने दिल्ली में इतने स्कूल बनवा दिये बीजेपी ने पूरे देश में मिलके एक स्कूल नी बनवाया एक कालिज नी बनवाया एक अस्पताल नी बनवाया बताता जी बनवाए हो तो आप इतने जने आ रहे हो पुरे अडियाना के कोने कोने से आपके जिले में आपके गाहों में आपके महले में कोई स्कूल बनवाए हो इन्होंने बंद जरूर करा दिये कई स्कूल बंद करा दिये इन्होंने गलत नहीं कह रहा भाई साथ एक स्कू फिर भी इन से एक स्कूल नी बना एक अस्पताल नी बना एक कालेज नी बना मैं इनको कहना चाहता हूं बीजेपी वालों को स्कूल और अस्पताल बनाने के लिए जनता की सेवा करने के लिए शक्तियों की जरूरत नहीं होती नियत की जरूरत होती है तुम्हारे पास शक्तियां तो बहुत है तुम्हारी नियत खराब है केजरिवाल के पास शक्तियां नहीं है हमारी नियत साफ है तुम हमारी जितनी मर्जी शक्तियां छीन लो ये इस दिल्ली के अंदर स्कूल बने थे और बनते रहेंगे दिल्ली के अंदर अस्पिताल बने थे और बनते रहेंगे जितना काम ये बीजेपी के केंदर सरकार और इनकी सारी सरकारे मिलके पांच साल में जितना काम नहीं कर पाई बाई साथ चैलेंज करता हूँ केले हम लोगों आप हमारी सरकार ने दिल्ली के अंदर करके दिखा दिया मैं हे कि नहीं कि आप कहीं चले जाओ पूरवी बारत में नागलेंड चले जाओ त्रिपुरा चले जाओ बंगाल चले जाओ भीयार चले जाओ किसी सी आदमी को पकड़ के पूछ लो भाई साब दिल्ली में केजरी वाल ने उसने कुछ काम करा काई गहां जी अस्पताल तो ठीक कर दिये आप जम्मू कश्मीर चले जाओ पूछो भाई साब केजरी वालने कुछ काम करेगा काई जी बिजली फ्री कर दी उसमें आप गुजरात चले जाओ पूछो केजरी वालने कुछ काम करा बोला जी पानी ठीक कर दिया स्कूल ठीक कर अस्पताल ठीक कर दिये। और आप पूरे देश में कहीं चले जाओ और पूछो बीजेपी ने कुछ करा पांग साल ने? कहेंगे जी उन्होंने किसान बरबाद कर दिये, व्यापारी बरबाद कर दिये, यूथ परबाद कर दिया युवा परबाद कर दिये सब को परबाद करने के सिवा भाई साब इतने सारे आदिमी बैठें अगर बीजेपी ने एक काम कराओ पांच साल में इतनी शक्तियां इतने एक काम कराओ मिरे को बता देना जी कोई एक काम कराओ पान साल में कोई एक काम इनों ने करा हो डंका तो भाई साब आए इनके पास शक्तियां तो बहुत है नियत खराव है इन 75 साल में इस देश पे दो ही पार्टियों ने राज करा बीजेपी और कॉंग्रेस दो ही पार्टियों ने राज करा 75 साल में आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में स्कूल ठीक हो सकते हैं तो 75 साल में बीजेपी और कॉंग्रेस वालों बताओ 75 साल में तुमने क्यों नहीं किये आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में बिजली 24 घंटे हो सकती है फ्री मिल सकती है बिजली 22 साथ दिल्ली में हर आदमी की बिजली फ्री कर दी 24 घंटे कर दी दिल्ली में अगर बिजली फ्री हो सकती है 24 घंटे हो सकती है तो बीजेपी वालो, कॉंग्रेस वालो बताओ, तुमने 75 साल में क्यों नहीं करी दिल्ली के जनता पूछेगी इन से सवाल पूछेगी इनको जवाब देने पड़ेंगे और ये सारे जने मिलके ये सारे पार्टी वाले मिलके मेरे पीछे क्यों पड़े हैं अपने घर भरने के सिवा कुछ नहीं करा अगर मैं भी आज सत्ता में आने के बाद बदल जाता आज भी आपके सामने वो ही केजरीवाल खड़ा है जो दस साल पहले केजरीवाल था इतना सा भी नहीं बदला मैं उतनी इमानदारी के साथ काम कर रहे हैं पहले काम करते थे ये सारी पार्टियां चाहती है केजरीवाल भी हमारे जैसा हो जाए ये चाहती है मैं भी अपना घर भी भरू थोड़ा मैं कमा हूँ थोड़ा इनको कमा के दूँ तो ये मेरी शक्तियां नहीं चीनते तो ये मेरे मेरे खिलाफ नहीं होते आज ये सारे मेरे खिलाफ इसलिये हैं क्योंकि मैं इनके जैसा नहीं बना आज भी मैं देश की सिवा कर रहा हूं जनता की सिवा कर रहा हूं भाई सब छोटे बच्चे होते थे हम मास्टर पढ़ाया करता था कि दुनिया में तीन किसम के देश होते हैं विक्सित देश डवलप्ड कंट्री जो अमीर देश होते हैं विकास शील देश डवलपिंग कंट्री और ए विक्सित देश जो देश विक्सित नहीं है तो बच्पन में पढ़ा करते थे भारत विकास शील देश है तो मास्टर से पूछते थे जी हमारा देश विकास शील है तो ये विक्सित कब बनेगा ये अमीर देशों की कैटेगरी में कब आएगा तो मास्टर कहता था पांच दस साल में आ जाएगा बाइज अब 40 साल तो हो गए सारी पार्टियां आली सारी पार्टियां चली गई आज भी जो बात मास्टर मेरे को पढ़ाता था मेरे बेटे को पढ़ाता है आज भी मेरे बेटे को कहते है भारत विकास शील देश है कब होएगा विक्सित 5-7 ऐसे यू नहीं होने वाला इन पार्टियों के भरोसे नहीं होने वाला दोस्तो मेरी जिन्दगी का तो एक ही सपना है अपने जीते जी भारत को दुन्या का नम्बर वन देश बनाना है दिल्ली बदल के दिखा दी पान साल में पान साल पहले दिलि का बुरा रहाल था आज दिलि की जनता इतनी खुश है और इतना प्यार करती है पिछली बार 67 सीट दी थी इस बार 62 सीट दी है दिली बदल के दिखाई है अब मैंने तो बगवान से मेरी सेटिंग है जी बगवान से मैंने सेटिंग कर रखी है कि इस पृठ्वी से मेरे को तब तक मौत नहीं आएगी जब मैं अपने भारत को दुनिया का नंबर वन देश जब तक मैं ना देख लो और यहां जितने किसान भाई आये हैं उन सारे किसान भाईयों को मैं कहना चाहता हूँ थाड़े रहना चिंता ना करना दिल्ली में थारा छोरा बैठा ऐसी हम अंत तक चाहे कोई कीमत चुकानी पड़े अंत तक किसान अंदोलन का साथ देंगे और दोस्तों मेरा दिल कहता है समय लग जाए लेकिन किसानों की मांगों के सामने किसान अंदोलन के सामने बीजेपी को जुकना पड़ेगा केंदर सरकार को जुकना पड़ेगा इनका गरूर खतम होगा भारत मता की कि मांगों के सामने की अंदोलन कर दोफेगा बारत मता की ये के लिए जाए ये ये लो रखतर को जुकना पड़त झाल झाल